मिसमें लेहर हमारी में असलाम अलेकुम आजमतिया में इस डिजाइन के प्लैट्फॉर्म से आपके लिए फाइजा सक्लाइन का बहुती हीड डिजाइन लिख रहा है इसमें पहले वाइट कलर आया था अब इसमें पिंकेश पीच कलर आया है मैं आपको इसका ओवर्लुक देता हूं ड्रैस का कि सेम इस मॉडल पिच्चर होगा इस पर शीशा थ्रैड और पल्स से एमलिश काम हुआ है अच्छे देखिए इसका दामन है बहुत ही चौड़ा दामन दिया है ठीक है अच्छे जो शीशे लगे हैं यह सब थ्रैट से स्टिच हुए है लब यह पेस्टिड नहीं है और यह पल्स भी यह सब पिंड हुए है और यह थ्रीडी फ्लावर्स लगए है इसके बॉर्टर पे आप यह देख सकते हैं कि सब 3D फ्लावर्स नहीं है ठीक है बहुत फ्रीकेंट यूज हुआ है 3D flowers का फुल ड्रेस में इस पर देखने शीशा पर्ल्स और 3D flowers से काम हुआ है बाकि इसकी फरंट शाट है कपड़ा इतना है कि आप इजली किसी भी साइस का स्टिच करा सकते हैं सब कुछ फैब्रिक पर इम्राइट यह सिर्फ दामन अलग से दिया हुआ है यह इसकी शीशे से काम हुआ है स्टिच हुए में सब और यह पर्ल्स भी पिंड है इस तरीके से काम हुआ हुआ है अब कि यह हैंगिंग टेसल दिया हुआ है जो कि आप नेक लाइन के तौर पर आप लगा सकते हैं जिसों मॉडल ने लगा हुआ हुआ कि कपड़ा इतना है कि आप इसली किसी भी साइस का स्टिच कर वा सकते हैं बहुत ही अच्छी क्वालिटी कर रहा है इसके साथ इनर भी से इनक्लूटिटेड़ मैंने नीचे रखा हुआ ठीक है कि यह स्की मॉड़िट स्लीव से कि कलर वीडियो में थोड़ा सा लाइट आ रहा है लेकिन यह पिंकिश पीच कलर रहे जैसे बेबी पिंक के लाता ना वैसा कलर रही है इसमें बहुत जाधा पीच लग रहा है त्रीडी फ्लावर्स लगें सारे, ठीक है स्लीव से बाद पर ये शीशे से काम होगा है लेकिन जैसे इसका कलर आ रहा है ये पिंकिश पीच कलर है इसका ठीक है वीडियो में बहुत ज्यादा ये लाइट आ रहा है अच्छा ये इसके बैक है इसका ट्राउजर है ट्राउजर के साथ इसका बंच दिया हुआ है यह इसकी इम्राइड डुपट्टा है इसके चारो तरफ इस तरीके से लेस लगी हुई है यहां पर देखें शीशे से भी काम हुआ हुआ है यह चारो तरफ इस तरीके से लेस है काया कट हुआ हुआ है इसक के दूपटे पर ठीक है और बीच-वीच में बूटी यहां भी है अच्छे यह आप आउडर करने के लिए अपना नेम एड्रेस नमबर और जो ड्रेसर उसका स्क्रीन शॉट लेकर आप हम वाट्सप कर सकते हैं या फेस्बुक पर मैसेज कर सकते हैं बागी करांची में हमारी अब यहां पर विजिट करके चेक करके भी ड्रेस परचेस कर सकते हैं हुपी लाइक एट थैंक यू लाफिस